नमस्कार, मैं गौरी, देख रहे हैं आप CNEWS BHARAT. खबर लातेहार से है। यहाँ जिले के बालूमाथ थाना क्षेत्र अंतर्गत जर्री गांव स्थित पेट्रोल पंप के पास रविवार देर शाम बोलेरो वाहन और बाइक की टक्कर में तीन लोग घायल हो गए। घटना के संबंध में ग्रामीणों से मिली जानकारी के मुताबिक बोलेरो वाहन में आईआरबी पुलिस जवान अमित हेरेज और कुंदन कुमार भगत शेरगढ़ा बाजार से कुछ आवश्यक कार्य कर लौट रहे थे। इस दौरान जर्री पेट्रोल पंप के पास विपरीत दिशा में आ रही बाइक में सवार रामदयाल साहब से भिड़ंत हो गई और बोलेरो वाहन अनियंत्रित होकर पलट गई, जिससे दोनों पुलिस जवान बाइक सवार घायल हो गए। घटना के बाद युवा समाजसेवी राजेश यादव और ग्रामीणों द्वारा घायलों को बालूमाथ सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र लाया गया। यहां चिकित्सकों ने स्थिति को गंभीर देखते हुए बेहतर उपचार के लिए सभी तीनों घायलों को रांची रिम्स रेफर कर दिया। उधर दूसरी घटना में बालूमाथ स्थित झारखंड ढाबा के पास साठ वर्षीय बुजुर्ग सड़क पार कर रहा था। इस दौरान अज्ञात हाईवा वाहन ने उसे अपनी चपेट में ले लिया, जिससे बलकू यादव घायल हो गए और सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में उपचार कराया गया। उधर दोनों सड़क दुर्घटना के विरोध में ग्रामीणों ने देर शाम और अहले सुबह जर्री गांव के पास शेरेगड़ा बालूमाथ सड़क मार्ग को जाम करते हुए घायलों का उपचार कराने, सहयोग राशि देने, स्पीड ब्रेकर लगाने की मांग करते हुए सड़क जाम की। सड़क अवरुद्ध होने की सूचना पर बालूमाथ पुलिस अनुमंडल पदाधिकारी आशुतोष कुमार सत्यम, थाना प्रभारी विक्रांत कुमार उपाध्याय और सीसीएल कर्मी धर्मनाथ सिंह जमा जाम स्थल पर पहुंचे और घटना की पूरी जानकारी ली और मदद का भरोसा देते हुए ग्रामीणों को समझाया। इसके बाद ग्रामीणों ने जाम हटाया। वहीं सड़क जाम होने के कारण वाहनों की लंबी कतार लग गई। लातेहार से सी न्यूज संवाददाता अरबाज की रिपोर्ट। जाहिर है कोयलरी क्षेत्र होने के कारण दिन भर ट्रक और हाईवा वाहन से कोयले का परिवहन बालूमाथ शेरगढ़ा सड़क मार्ग पर होता है, लेकिन परिवहन वाहन नियम को ताक पर रखकर तेज गति से बिना तिरपाल ढके वाहन का परिवहन करते हैं और आए दिन दुर्घटना घटती है। दुर्घटना से कई लोगों की जान भी अब तक जा चुकी है। ऐसे में जिला प्रशासन मोटर वाहन अधिनियम के तहत अगर वाहनों का परिचालन करे तो सड़क दुर्घटना में कमी आ सकती है। फिलहाल इस खबर में बस इतना ही। देश दुनिया की बड़ी खबरों के लिए देखते रहिए CNEWS BHARAT.